दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि घर बनाने में कितने तरह की ब्रिक्स का उपयोग किया जाता है। ब्रिक्स के बारे में इसलिए जानना ज़रूरी है क्योंकि सीमेंट के बाद यही सबसे महत्वपूर्ण मटेरियल है। हमें घर बनाने से पहले तसल्ली से यह जानना ज़रूरी है कि बाज़ार में कितने तरह की मटेरियल उपलब्ध है, ताकि हम यह जान सकें कि हमारे घर के लिए कौन सी चीज़ सबसे बेहतर है। दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं ब्रिक्स की एक छोटी सी सीरीज़ बनाऊँगा, जिसे मैंने सीमेंट पर बनाई थी, क्योंकि हर ब्रिक का अपना एक उपयोग है। मैं आपको दूसरे यूट्यूबर्स की तरह भ्रमित नहीं करूँगा कि फला ब्रिक ख़राब है या फला ब्रिक अच्छी है। मैं आपको सबसे पहले तो ये बता देना चाहता हूँ कि कोई भी ब्रिक ख़राब नहीं होती। हर ब्रिक के अपने फ़ायदे और नुकसान होते हैं और हर ब्रिक को उपयोग करने का अपना अलग तरीका होता है, उनका एक अपना अलग फ़ायदा है। कोई ब्रिक बिल्डर के लिए अच्छी है तो ज़रूरी नहीं कि वो ब्रिक आपके लिए भी अच्छी है। इसलिए सबसे पहले तो आप अपने दिमाग से ये निकाल दें कि बिल्डर बड़ा आदमी होता है तो जो वो चीज़ चीज़ बड़े प्रोजेक्ट में लगाता है वही सबसे बेहतर होती है। कई लोग बिल्डर की नकल करते हैं, वो जो चीज़ उपयोग करते हैं वह लोग भी वही प्रोडक्ट उपयोग करने लग जाते हैं, बिना ये जाने कि उस चीज़ को कब और कहाँ और कैसे उपयोग करना चाहिए। मैं इस सीरीज़ में आपको बताऊंगा कि मार्केट में कितने तरह की ब्रिक मिलती है और हर ब्रिक का कहाँ और कौन सी कंडीशन में उपयोग किया जाता है और हर ब्रिक के फ़ायदे और नुकसान क्या होते हैं। तो चलिए वीडियो को बिना किसी तरीके शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि आज बाज़ार में कितने तरह की ब्रिक उपलब्ध है। इनमें सबसे पहले ब्रिक है रेड ब्रिक, जो सादा लाल ईंट होती है ना, जी हाँ दोस्तों, वही जो हम सबसे ज़्यादा उपयोग करते हैं। यह ईंट भारत में सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। हम अपने आसपास कोई भी घर बनता हुआ देखेंगे या कोई साइट देखेंगे तो लगभग 10 में से 9 लोग आपने देखा होगा इसी ईंट का उपयोग करते हैं। दोस्तों, ये ईंट क्ले मतलब alumina, sand, iron oxide, magnesia, इन सब के मिश्रण से तैयार की जाती है। सबसे पहले कच्ची ईंट तैयार की जाती है, फिर उसे भट्टी में डालकर पकाया जाता है, जिससे ईंट के पार्टिकल्स के बीच मजबूत बॉन्डिंग हो जाती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा हीट के कारण उसमें रिएक्शन होती है और पकाई के बाद हमें एक मजबूत ईंट प्राप्त होती है। इसे पकाने के लिए बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीके का इस्तेमाल करते हैं। कोई सूखी लकड़ियों को जलाकर पकाता है तो, तो कोई कोयले से पकाता है, कोई ईंट के भट्टा मतलब फैक्ट्री में पकाता है, तो कोई रैंडमली छोटी सी जगह में ढेर बनाकर पका लेता है। दोस्तों, इस ब्रिक में भी क्लास होती है, first class, second class, third class. इसकी बात हम अलग वीडियो में करेंगे, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम ये जान रहे हैं कि कितने तरह की ब्रिक मार्केट में उपलब्ध है। वो टॉपिक इससे अलग हो जाएगा और वो थोड़ा लंबा टॉपिक भी है, इसलिए उसको अलग वीडियो में कवर करना ही अच्छा रहेगा। इस ईंट को इसलिए बनाया गया था क्योंकि पहले के ज़माने में लोग दीवार की चिनाई के लिए पत्थर का उपयोग करते थे। हमारा खुद का पुश्तैनी घर पत्थर की चिनाई से बना हुआ है। पत्थर की चिनाई के फ़ायदे कम और नुकसान बहुत ज़्यादा थे। सबसे पहला नुकसान था इसे लाना ले जाना। दूसरा नुकसान था इसका खनन, सर बहुत सारे बहुमूल्य संसाधन की खपत होना, जिससे प्राकृतिक नुकसान होता था।
तीसरा नुकसान था इसमें लेबर ज़्यादा लगना। पहले के ज़माने में तो अंग्रेज कोड़े मारकर पत्थर तुड़वाते थे या राजा अपने बंदियों से पत्थर तुड़वाता था। और जब देश आज़ाद हुआ तब भी आप लोगों ने कई पुरानी फिल्मों में देखा होगा कि जेल में पत्थर तुड़वाए जाते थे। आज का तो पता नहीं, लेकिन पहले ज़रूर कैदियों से पत्थर तुड़वाए जाते थे। और अगला नुकसान था कि पत्थर की चिनाई करना इतना आसान नहीं था, उसमें मेहनत तो ज़्यादा लगती ही थी और काम करने में मुश्किल भी होती थी। इस कारण समय भी ज़्यादा लगता था और लेबर कॉस्ट भी बढ़ जाती थी। दोस्तों, ऐसी बात नहीं है कि पत्थर की चुनाई के सिर्फ नुकसान ही नुकसान है, इसके बहुत फ़ायदे भी है, वो मैं आपको अलग वीडियो में बताऊंगा और इन दोनों का कंपैरिजन भी करूंगा। अब लौटते हैं हमारे टॉपिक पर। दोस्तों, जब से रेड ब्रिक का आविष्कार किया गया तब से बहुत पॉपुलर होती गई और आज एक ट्रेडिशन बन गया है इसे उपयोग करना। यह हल्की और बनाने में आसान है। सीधी बात है, पत्थर से तो हल्की ही होगी ना, और इससे काम भी फटाफट हो जाता है, समय की बचत हो जाती है। इसी कारण इसकी लेबर कॉस्ट भी कम लगती है। यह मार्केट में दो तरह की साइज़ में आपको ज़्यादा दिखेगी। पहली स्टैंडर्ड साइज़ है नौ बाय चार बाय तीन, जिसका वज़न तीन से चार किलो पर पीस के आसपास होता है। दूसरी साइज़ है नौ बाय छः बाय तीन, इसका वज़न साढ़े चार किलो से छः किलो तक होता है। दोस्तों, साइज़ इंच में है, आप कंफ्यूज मत होना। अब हम अपनी दूसरी ब्रिक पर आते हैं जिसे हम fly ash brick के नाम से जानते हैं। दोस्तों, इसे कई लोग सीमेंट की ब्रिक समझकर इसको देसी भाषा में सीमेंट की ईंट भी बोल देते हैं, जबकि ये ब्रिक सीमेंट से नहीं, कोयले की राख से बनती है। लकड़ी का कोयला नहीं भाइयों, पत्थर का कोयला, जो ट्रेन में, पावर प्लांट में आदि में उपयोग किया जाता है। दोस्तों, कोयले का भारी मात्रा में उपयोग होने के कारण राख के पहाड़ के पहाड़ बन गए थे, जो बिल्कुल वेस्ट मटेरियल होता था। इसे वैज्ञानिकों ने रिसर्च करके इस राख का सदुपयोग करने के लिए उससे ईंट का निर्माण किया और जब इसको टेस्ट किया गया तो इसकी स्ट्रेंथ साधारण रेड ब्रिक से तीन गुना पाई गई। साधारण ब्रिक की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 30 से 35 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होती है और इस fly ash brick की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 75 से 100 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर पाई गई थी। खैर, इन दोनों का कंपैरिजन किसी अलग वीडियो में विस्तार से करेंगे। अभी के लिए ये जान लीजिए कि आजकल ये ईंट भी बहुत ट्रेंड में चल रही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये सबसे बेस्ट है। इसके कुछ नुकसान भी है जो मैं आपको इस सीरीज़ में बनने वाली आगे की वीडियोस में विस्तार से बताऊंगा। आप फिक्र न करें, कोई भी टॉपिक छोड़ा नहीं जाएगा, सब कुछ कवर किया जाएगा। ये मार्केट में दो तरह की साइज़ में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, नौ बाय चार बाय तीन, जिसका वज़न तीन से चार किलो पर पीस के आसपास होता है, और दूसरी साइज़ है नौ बाय पाँच बाय तीन, जिसका वज़न पाँच किलो से लेकर आठ किलो तक होता है। अब हम अपनी नेक्स्ट ब्रिक पे आते हैं जिसे हम ए एस ई ब्लॉक्स के नाम से जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये वही ब्लॉक्स है जिन्हें बिल्डर उपयोग करते हैं। ये ब्लॉक्स वजन में बहुत हल्के होते हैं क्योंकि इनके बीच बीच में एयर के बबल्स होते हैं, जिससे ये भले ही दिखने में बड़े हो लेकिन एयर के कारण इनका वजन बहुत हल्का होता है। जैसे हम यदि खाने वाली ब्रेड को देखें तो उसमें भी एयर के बबल्स पाए जाते हैं, इस कारण वो बहुत हल्की होती है और उसका साइज़ हल्का होता है। उसी कारण सेम चीज़ एसी ब्लॉक्स में भी होती है।
दोस्तों, मैंने यहाँ ब्रेड का उदाहरण दिया है, आप ये मत समझ लीजिएगा कि ब्लॉक्स में भी इतने बड़े बड़े बबल्स होते हैं, उसमें बहुत छोटे छोटे बबल्स होते हैं। इन्हीं बबल्स के कारण ये उठाने, काटने और काम करने में आसान होती है। इसकी अपनी अलग खासियतें हैं, अपने फ़ायदे हैं। आप इसे अभी से जज मत करिएगा कि ये ख़राब है या अच्छी है। कई लोग आपको इसकी अच्छाइयाँ या बुराइयाँ करते हुए मिल जाएंगे, लेकिन मैं आपको सलाह दूंगा कि आपको इसका उपयोग जाने बिना इसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। कोई भी बिल्डिंग मटेरियल का चुनाव करने से पहले हमें ये ज्ञात होना बहुत ज़रूरी है कि ये मटेरियल आपके उपयोग के लिए बना भी है या नहीं। अब हम बात करते हैं कि ये कैसे बनाया जाता है। इसे बनाने में cement, sand, lime, gypsum, aluminium powder और पानी और कभी-कभी फ्लाई ऐश का भी प्रयोग किया जाता है। उसके बाद इसमें एयरेशन एजेंट का प्रयोग किया जाता है और उससे रिएक्शन करवाई जाती है, जिससे इसमें एयर बबल्स का निर्माण होता है, क्योंकि रिएक्शन में कई सारी गैसें निकलती है और उन गैसों से ही बबल्स का निर्माण होता है। दोस्तों, एएसी ब्लॉक्स को उपयोग करने का तरीका बिल्कुल अलग है, मैं उससे भी अपने आने वाले वीडियोस में कवर करूंगा। ये मार्केट में कई तरह की साइज में आपको मिलेगी। पहली चौबीस बाय आठ बाय तीन। फिर हम आते हैं कस्टम साइज पर, जो कि हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से कटवा सकते हैं। वो है चौबीस बाय आठ बाय चार। इसका वज़न छः से नौ किलो तक हो सकता है। वेट इसके अंदर बबल्स पर डिपेंड करता है, इसलिए इतना वेरिएशन आ जाता है। फिर आती है चौबीस बाय आठ बाय छः, जिसका वज़न आठ से बारह किलो तक हो सकता है। फिर चौबीस बाय आठ बाय आठ, जिसका वज़न दस से चौदह किलो तक हो सकता है। फिर आती है चौबीस बाय आठ बाय नौ, जिसका वज़न ग्यारह से पंद्रह किलो तक हो सकता है। अब हम अपनी अगली ब्रिक पर आते हैं, जिसे हम सॉलिड concrete block भी कहते हैं। ये ब्लॉक भी बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं, लेकिन ये ब्लॉक सबसे भारी ब्लॉक्स में से एक होते हैं। इसे बनाने में पोर्टलैंड सीमेंट, वाटर, सैंड और ग्रेवल का उपयोग किया जाता है। मतलब आप जो कंक्रीट कॉलम बीम के लिए बनाते हैं वही कंक्रीट के मटेरियल का प्रयोग किया जाता है। यही बहुत मजबूत ब्लॉक्स में गिने जाते हैं। इनकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कई बातों पर निर्भर करती है, जैसे इसमें उपयोग हुए मटेरियल का रेशो, क्यूरिंग आदि। इसको भी मैं आगे विस्तार से बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों हमें वीडियो आनंद के साथ देखना है। मैं वीडियो को बोरिंग लेक्चर नहीं बनाना चाहता। यह आपको मार्केट में ज़्यादातर बारह बाय आठ बाय चार के देखने को मिलते हैं, जिनका वजन सोलह से बीस किलो देखने को मिलता है। जी हाँ, पत्थर के बाद सबसे भारी यही होता है और आप फैक्ट्री से इसे अपनी मनपसंद साइज़ में बनवा सकते हैं। दोस्तों, अब हम आते हैं अपनी अगली ब्रिक पर, जो सॉलिड concrete block की ही एक प्रजाति है। इसे हम होलो कंक्रीट ब्लॉक्स भी बोलते हैं। इसमें और सॉलिड कंक्रीट ब्लॉक्स में बस इतना फ़र्क है कि इसके बीच में पूरा खाली होता है। जैसा कि आप फोटो में देख पा रहे होंगे।
इसके बीच में होलो रहने के कारण इसका वजन सॉलिड कंक्रीट ब्लॉक से कम होता है। यही बहुत पॉपुलर ब्लॉक है, आपने कई जगह देखा होगा। दोस्तों, भले ही ये सॉलिड कंक्रीट ब्लॉक्स की प्रजाति हो, लेकिन इसके फ़ायदे और उपयोग सॉलिड कंक्रीट ब्लॉक से बिल्कुल अलग है, जिसकी चर्चा हम कभी और करेंगे। तो अब हम आते हैं अपनी अगली ईंट पर, जिसका नाम है सी एल सी ब्लॉक्स। इस ब्लॉक में वज़न कम करने के लिए फोम का उपयोग किया जाता है। इसे सीमेंट, फ्लाई ऐश, वाटर और फोमिंग एजेंट का प्रयोग करके बनाया जाता है, जिसके कारण इसका वज़न बहुत हल्का होता है, लेकिन इसका वज़न ए ए सी ब्लॉक से थोड़ा ज़्यादा होता है। इसकी स्ट्रेंथ हमें अच्छी खासी देखने को मिल जाती है, बशर्ते ये सही से बनाया गया हो। मार्केट में कई तरह के साइज़ आपको देखने को मिलेंगे। पहली चौबीस बाय आठ बाय चार, फिर हम आते हैं कस्टम साइज़ पर, जो आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कटवा सकते हैं। कुछ साइज़ है इनमें से चौबीस बाय आठ बाय छः, इसका वेट बनाने के हिसाब से बदलता रहता है, इसलिए इसमें बहुत वेरिएशन होता है, इसलिए इसका एग्जैक्ट वेट मैं आपको बता नहीं सकता। फिर आती है चौबीस बाय आठ बाय छः, फिर चौबीस बाय आठ बाय आठ, फिर चौबीस बाय आठ बाय नौ। दोस्तों, अब हम आते हैं अपनी अगली ईंट पर, जिसका अंग्रेज़ों के ज़माने में बड़े भारी मात्रा में उपयोग किया जाता था। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ स्टोन ब्रिक की। यह ब्रिक ज़्यादातर सैंडस्टोन और लाइमस्टोन को ईंट के आकार में काट कर बनाई जाती थी। आज भी हमारे देश में जो पुरानी अंग्रेज़ों की बनाई हुई इमारतें हैं, उनमें इसका बहुत प्रयोग किया गया है। स्कूल, कॉलेज, म्यूजियम या चर्च और कई बार ब्रिज में भी हमें ये देखने को मिलती है। दोस्तों, ये इन सभी ईंटों में से सबसे मजबूत ईंट है, जिसकी लाइफ सबसे ज़्यादा होती है। लेकिन आज इसका प्रयोग लगभग बंद हो गया है, क्योंकि ये इन सबसे महंगी पड़ती है और प्रकृति के बहुमूल्य पहाड़ आदि के खत्म होने का कारण बनती जा रही है। इसकी लोड बेयरिंग कैपेसिटी इन सबसे ज़्यादा है। इस पर काम करने के लिए अलग ही स्किल्ड लेबर चाहिए। इसका उपयोग आज भी किया जाता है, लेकिन सिर्फ सजावट के लिए। और आज के ज़माने में तो स्टोन की टाइल्स भी मार्केट में उपलब्ध है, जो स्टोन को काट कर बनाई जाती है, जिससे एकदम स्टोन वाली वाल का फील आता है। ऐसा लगता है पूरा घर स्टोन से ही बनाया गया है। ऐसा घर को स्टाइलिश और एंटीक लुक देने के लिए किया जाता है, जो कई लोगों को बहुत पसंद आता है। मुझे भी ये बहुत पसंद है। दोस्तों, पत्थर को आप अपनी मनपसंद साइज़ में कटवा सकते हैं। इसका कोई स्टैंडर्ड साइज़ नहीं होता। कोई बड़े पत्थर की ईंटें काटता है तो कोई छोटे। ज़्यादातर इसका और रेड ब्रिक का साइज़ सेम ही रहता है। यह नौ बाय चार बाय तीन और नौ बाय चार बाय चार में हमें ज़्यादा देखने को मिलती है। इनका वेट स्टोन के हिसाब से बदलता रहता है। इसी के साथ एक और प्रकार की चीज़ जो चिनाई में उपयोग किया जाता है वो है अनशेप्ड स्टोन।
यह भी स्टोन ब्रिक की कैटेगरी में आता है, लेकिन हम इसे प्रॉपर ब्रिक भी नहीं कह सकते। इसके वही सारे फ़ायदे हैं जो स्टोन ब्रिक के हैं। और आज भी कई गाँवों में जहाँ स्टोन सस्ता पाया जाता है, वहाँ इसी को चिनाई में उपयोग किया जाता है। इस स्टाइल की टाइल भी मार्केट में अवेलेबल है और इसका भी बहुत अच्छा लुक आता है दोस्तों। लेकिन इन दोनों ब्रिक्स के नुकसान भी है, जिनकी चर्चा हम विस्तार से आने वाले वीडियोज़ में करने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों वीडियो बहुत लंबा हो चुका है और वीडियो को और ज़्यादा लंबा करेंगे तो बहुत बोरिंग हो जाएगा। दोस्तों ब्रिक्स तो और भी तरह की चीज़ों की बनाई जाती है, लेकिन हमारे भारत में मुख्यतः यही सब ब्रिक्स का चिनाई में प्रयोग किया जाता है। आप अपने आसपास इन्हीं ब्रिक्स को उपयोग होते हुए देखेंगे और हमें इन्हीं में से अपने लिए चुनना है कि हमें कौन सी ब्रिक हमारे घर के लिए उपयोग करनी है। दोस्तों वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको एक और चीज़ याद दिला दूं कि कोई भी ब्रिक ख़राब नहीं है, सब ब्रिक अपनी अपनी जगह सही है, सबका अपना अपना अलग उपयोग है। किसी के फ़ायदे ज़्यादा है तो किसी के कम, इसलिए किसी के भी कहने पर तुरंत फैसला मत लीजिए, क्योंकि आप घर में सब कुछ बदल सकते हैं लेकिन एक बार घर बन जाने के बाद ईंट नहीं बदल सकते। लोग बिना जाने दूसरी ईंट प्रयोग कर लेते हैं लेकिन फिर बाद में परेशान होते रहते हैं। इसलिए दोस्तों पूरी जानकारी लेकर ही फैसला कीजिए और पूरी सीरीज़ देखिए ताकि आप सही फैसला ले पाएँ। इसी के साथ साथ वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। मैं मिलूंगा आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।